जो किसी ने भी सोचा नहीं था वो हुआ कल। Telugu Titans की टीम अपना पहला मुकाबला जीत चुकी है एंड uh, फिर से आज सदर्न डर्बी होने वाला है जिसमें Telugu Titans की team back to back match देखने को देखेगी एंड Tamil Thalaivas की टीम अपना पहला मुकाबला जीतने को देखने वाली है। PKL season 11 का गेम नंबर थ्री खेला जाएगा Telugu Titans बनाम Tamil Thalaivas के बीच में। एंड आइए इस वीडियो को डिटेल में प्रीव्यू करते हैं। ये वीडियो टोटल सात पार्ट्स या फिर आप कह सकते हो कि सात टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले। आप देख सकते हो head to head records, last five games के रिजल्ट्स क्या थे और टीम्स के क्या अपडेट आए हैं। कुछ स्पेशल आप सभी के लिए है, लाइव स्ट्रीमिंग का रिगार्डिंग अपडेट है एंड साथ ही साथ दोनों टीम्स की starting seven, team analysis and end में प्रेडिक्शन करने वाले हैं कि आ, मेरी क्या प्रेडिक्शन होने वाली है Telugu Titans and Tamil Thalaivas के गेम को लेके। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के साथ। तो दोनों ही टीम अब तक पीकेएल में चौदह बार भिड़ चुकी है, जहां पे Telugu Titans की टीम पांच बार जीती है, Tamil Thalaivas की टीम आठ बार जीती है एंड एक बार जो मुकाबला है वो हो चुका है टाई। तो हेड टू हेड में Tamil Thalaivas का थोड़ा सा पलड़ा यहाँ पे भारी है। दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, दोनों ही टीम्स लास्ट फाइव गेम्स में कौन सी टीम जीती है तो आप देख सकते हो वन साइडेडली Tamil Thalaivas की टीम डोमिनेट की है Telugu Titans के ऊपर, चाहे वो सीजन दस की बात हो, चाहे वो सीजन नौ की बात हो या फिर सीजन आठ की बात है। ये पिछले तीन सीजन में Telugu Titans की टीम Tamil Thalaivas को नहीं हरा पाई है एंड कुछ मैचेस के रिजल्ट्स आप देख ही सकते हो कि वन साइडेड हुए हैं। बहुत ही गजब तरीके से Telugu Titans को धोया है Tamil Thalaivas की टीम ने। लास्ट टाइम जब Telugu Titans की टीम ने Tamil Thalaivas को हराया था तो वो 2 सितंबर 2019 था। पीकेएल सीजन सात का मुकाबला था, चार साल पहले Telugu Titans की टीम जीती है। अब ये मत भूलना कि Bengaluru Bulls के अगेंस्ट भी सेम रिकॉर्ड्स थे, लेकिन Telugu Titans की टीम कल के दिन Bengaluru Bulls को फाइनली हरा दिया है। तो जब वो हो सकता है तो आज के मुकाबले में भी Telugu Titans की टीम अच्छा खासा टक्कर दे सकती है। तीसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि Team अपडेट से। अब वैसे तो Team अपडेट कुछ खास नहीं है, लेकिन कल के दिन पता चला कि कृष्ण धुल के जो फादर थे वो यहाँ पे पास्ट अवे हो गए थे कुछ दिन पहले ही। लेकिन इतना बड़ा यहाँ पे लॉस होने के बाद भी कृष्ण धुल कल का मुकाबला खेले एंड ना ही सिर्फ खेले, टीम को जिताया भी। छह टैकल पॉइंट स्कोर किए जो कि बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन था। Bengaluru Bulls की टीम वो मुकाबला आठ पॉइंट से जीती है। तो कृष्ण धुल का डेडिकेशन स्पोर्ट्स के लिए काफ़ी अच्छा है एंड ये काफ़ी इंस्पायर्ड करता है एंड उम्मीद करते हैं कि कृष्ण धुल अच्छे से रिकवर हो गए एंड अब देखा जाए तो इनको ऑल द बेस्ट कहते हैं बाकी के मैचेस के लिए एंड पूरे सीजन के लिए। एंड कृष्ण धुल अपना फॉर्म रिटेन किए है जो काफ़ी अच्छा है। Telugu Titans की टीम भी काफ़ी खुश है कृष्ण धुल के परफॉर्मेंस से। आप चौथे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट है। अब जैसे कि आपको पता है कि इस बार का PKL season 11 फ्री में तो लाइव नहीं आ रहा है, आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, लेकिन मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आप सब्सक्रिप्शन ले लो। पूरा यहाँ पे पैसा वसूल सब्सक्रिप्शन होने वाला है आप सभी के लिए। लेकिन अगर आपको फ्री में PKL 11 के मैचेस लाइव देखने हैं तो उसका सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी Telegram चैनल पे कल के दिन दिया था, अब थोड़ा सा आप अकल लगाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या मैं कह रहा हूँ। तो आप Telegram चैनल पे जाइए, आज के मैचेस के लिंक यहाँ पे मैं प्रोवाइड करूंगा। स्टार स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल पे लाइव आता है, लेकिन इंडिया ऑडियंस के लिए नहीं, इंडिया हो गए, यूएस हो गया एंड ऑस्ट्रेलिया, ये तीन जगह के लोग यहाँ पे स्टार स्पोर्ट्स के यूट्यूब चैनल पे लाइव नहीं देख सकते। अब आपको क्या करना है, वीपीएन वीपीएन आप समझ ही गए होंगे, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए एंड बाकी के जितने भी कंटेंट आएंगे पीकेएल के रिगार्डिंग, प्लेयर्स के स्टैट्स हो गए, मैच के लाइव कवरेज के अपडेट्स हो गए, वो आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। कैसे ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जो पहला लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, या फिर आप Telegram पे जाके at the rate sports seven search करके भी ज्वाइन कर सकते हो। वेल, पांचवें सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि दोनों ही टीम्स की Starting 7 है। शुरुआत करते हैं Telugu Titans के Starting 7 के साथ। तो ये Telugu Titans की Starting 7 होगा, सेम Starting 7, कोई भी बदलाव यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। pawan sehrawat ने तेरह रेड पॉइंट स्कोर किए, यहाँ पे विजय मलिक ने कल के मैच में दो रेड पॉइंट्स एंड एक टैकल पॉइंट स्कोर किया। एंड बाकी जो राइट कवर का डिफेंडर है सागर रावल, जो तीन टैकल पॉइंट स्कोर किए। दोनों ही कवर के डिफेंडर्स, दोनों ही कॉर्नर के डिफेंडर्स ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। तो Telugu Titans की टीम कोई चेंज यहां पे एक्सपेक्ट नहीं करेगी। Tamil Thalaivas की बात की जाए तो ये यहाँ पे Tamil Thalaivas की Starting 7 होगा, जहां पे सेंटर पे नरेंद्र कंडोला, बाकी के दो रेडर्स सचिन एंड चंद्रन रंजीत हो सकते, हिमांशु को भी खिलाया जा सकता है एंड बाकी के cover defenders M Abhishek, Mohit Chhakar and corner defenders Sagar Rathi and Sahil Gulia हमें देखने को मिल जाएंगे। अब सिक्स्थ सेगमेंट की तरफ बढ़ते जो कि टीम एनालिसिस है, दोनों टीम्स को एनालाइज किया जाए। Telugu Titans के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। देखा जाए तो Telugu Titans की टीम पूरी तरह मोटिवेटेड है। कल के मुकाबले के बाद Telugu Titans के रेडिंग की बात की जाए, Telugu Titans के डिफेंस की बात की जाए, दोनों ही ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। स्ट्रेंथ की बात की जाए तो राइट कवर काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, जो कि काफी एक प्लस पॉइंट है Telugu Titans का। राइट कवर वैसा स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन एक परफेक्ट राइट कवर का डिफेंडर मिल चुका है। क्रिश्चियन धुल अभी भी फॉर्म में है, जो Telugu Titans के लिए काफी पॉजिटिव बात है। लेकिन एक रिस्की चीज ये है कि pawan sehrawat काफी अग्रेसिवली खेल रहे हैं, हर एक रेड में अटैक कर रहे हैं, हर एक रेड में पॉइंट्स लेने को देख रहे हैं, तो ये एक माइनस पॉइंट हो सकता है। अदरवाइज Telugu Titans की टीम काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है। वहीं पे Tamil Thalaivas की बात की जाए तो Tamil Thalaivas की टीम ऑन पेपर काफी अच्छी टीम दिख रही है, चाहे वो सचिन की बात की जाए, नरेंद्र की बात की जाए। एंड ये दो जो डुओ है सचिन एंड नरेंद्र का, वो भी मैं काफी एक्साइटेड हूँ कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाते हैं। कवर डिफेंस इनका थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है। अभिषेक मोहित अच्छे फॉर्म में नहीं थे, पिछला सीजन इनका अच्छा नहीं गया था। तो अभी ऑनेस्ट यहाँ पे डिफेंस पे काफी नजरें रहने वाली है। एंड रेडिंग की बात की जाए तो नरेंद्र सचिन यहाँ पे प्राइमरी रेडर्स हो गए। एज अ थर्ड रेडर कौन खेलेगा, चंद्रन खेलेंगे, हिमांशु को खिलाएंगे, अब देखते कौन खेलेगा। लेकिन सचिन नरेंद्र अगर परफॉर्मेंस दिखाए तो एंड डिफेंस भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया तो कोई ज्यादा इशू नहीं होगा।
अब बात करते हैं प्रिडिक्शन की, मेरी क्या प्रिडिक्शन होने वाली है इस मुकाबले को लेके। दोनों टीम्स की तरफ से एक्स फैक्टर प्लेयर के बारे में बात करते हैं। Telugu Titans की बात की जाए तो Telugu Titans के टीम से ऑब्वियस pawan sehrawat ही एक्स फैक्टर साबित हो गए। एंड Tamil Thalaivas की बात की जाए तो नरेंद्र कंडोला पे नजरें रहेगी कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाएंगे एंड कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी। मुझे लगता है कि ये मुकाबला Telugu Titans की टीम जीतने वाली है। आपके क्या प्रिडिक्शन होने वाले, आप अपने प्रिडिक्शन कमेंट्स में बता सकते हो। एंड बाय द वे कल के मुकाबले में pawan sehrawat एंड अजीत चौहान ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। मैचेस के क्लिप्स भी अपलोड हो रहे हैं। अगर आपने PKL 11 का ग्रैंड ओपनिंग भी नहीं देखा है तो उसका वीडियो भी चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा, चेकआउट कर सकते हो। एंड गेम नंबर फोर जो कि खेला जाएगा पिछले सीजन की finalist Puneri Paltan versus Haryana Steelers के बीच में, इसका प्रीव्यू वीडियो भी आएगा। चेकआउट नहीं किया स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो। मिलते हैं उसी वीडियोज में। Thanks for watching.